अभिनंदन, आभार और बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों ज्योतिष विज्ञान के इस ऐतिहासिक चैनल पर, और मैं हूं आप सबका एस्ट्रो दोस्त RUPEN R. Shah. तीन दिन कुछ अलग-अलग मुद्दों के ऊपर अलग-अलग टॉपिक्स को कवर करके एम के ऐसे करने की कोशिश की, लेकिन बीच-बीच में कभी-कभार ऐसे दिन भी आएंगे जैसे आज का दिन है। आ, लंबा वीडियो करने की इच्छा तो है लेकिन परिस्थितियां इस प्रकार की नहीं है, तो अगर अभी ये वीडियो अपलोड नहीं हुआ तो शायद आज के दिन में ये मिस हो जाएगा। तो आज सिंपल एम के ऐसे ही ले लीजिए, अलग-अलग क्षेत्र पे फिर आगे चल के कल के वीडियो से बात करेंगे। दिनांक 30 नवंबर 2023 गुरुवार का दिन, मास्टर की कब करनी है? सुबह स्नान करते वक्त एक कटोरी में थोड़ा सा दूध ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर मिक्स कर लीजिए, अच्छे से मिक्सचर बना लीजिए। देखिए देवगुरु वक्री चल रहे हैं मेष राशि में, और राहु की, राहु का जो प्लेसमेंट है वो देवगुरु की राशि में ही है। तो 31 दिसंबर तक जब तक ये वक्री है तो ये सभी के लिए अच्छा रहेगा। वक्री गुरु जब तक मार्गी नहीं हो जाता तब तक ये प्रयोग करना अच्छा रहेगा। तो पूरे बदन को गीला करके उस मिक्सचर से लगा दीजिए, रगड़ रगड़ के स्नान कीजिए। स्किन के लिए तो अच्छा ही होता है, उसके बाद चाहे तो साबुन से स्नान कर सकते हैं। अब सुवर्ण अक्षर छोटा सा प्लेन पेपर लेना है, स्क्वायर चौकोर, उसके ऊपर जो अक्षर हम बताएंगे वो आपको हिंदी में लाल पेन से लिखना है। 24 घंटों के लिए उस पर्ची को अपने पास रखिए। दूसरे दिन जब नया सुवर्ण अक्षर आप लिखेंगे, पुरानी वाली पर्ची को बीच में से दो भाग में फाड़ दीजिए, घर के बाहर किसी भी पेड़ या पौधे के नीचे रख दीजिए। पेड़ पौधा नहीं है तो कहीं पे साइड पे रखिएगा, किसी का पैर वगैरह ना पड़े। कागज़ को डस्टबिन में मत डालिए और जलाइएगा मत। सब कुछ पॉसिबल नहीं है तो लास्ट ऑप्शन में अपने उल्टे हाथ की हथेली के सेंटर में लिखिए। राइट ही है तो लेफ्ट हैंड की हथेली के सेंटर में, लेफ्ट ही है तो राइट हैंड की हथेली के सेंटर में। अक्षर भी एक विज्ञान होता है। मास्टर की और सुवर्ण अक्षर इकट्ठे ज़्यादा प्रभावी होते हैं, दोनों को कीजिए। कल का सुवर्ण अक्षर जो आप लिखेंगे वो है धन वाला ध। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है। अब ब्लास्टिंग बर्थडे और एनिवर्सरी, किसी भी साल में अगर 30 नवंबर आपका जन्मदिन है या फिर आपकी मैरिज एनिवर्सरी है, प्रयोग एक पॉजिटिविटी पूरे साल के लिए। बर्थडे है तो खुद करना है, मैरिज एनिवर्सरी है दोनों करें तो ज़्यादा अच्छा है। ये जो हल्दी पाउडर और दूध मिक्स करके उस मिक्सचर से स्नान करने का प्रयोग बताया, अगले एक वर्ष के लिए ये अपने जीवन का दैनिक रूप से हिस्सा बना लीजिए। अगली बर्थडे या एनिवर्सरी पे मिलेंगे कि इतना साधारण सा दिखने वाला प्रयोग आपके जीवन में कितनी सकारात्मकता लेकर आया है। RUPEN R. Shah नाम के इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ वाला बेल आइकॉन दबा दीजिए और उसके बाद तीन ऑप्शंस आएंगे, ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद।